गुड इवनिंग फ्रेंड्स, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, थोड़ी सी क्लास लेट हुई है, आ, कुछ टेक्निकल इश्यूज आ रहे थे जिसकी वजह से थोड़ी सी क्लास लेट हुई। आप सभी जल्दी से ज्वाइन कर लीजिए। तो आज की क्लास में हम स्टार्ट करेंगे unit number five, means chapter number five में आज हम डिस्कस करेंगे लिब्रे ऑफिस इम्प्रेस से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। उम्मीद है आप सभी ने प्रीवियस रिवीजन क्लासेस के सभी वीडियोस जरूर देखे होंगे। अगर आपका कोई भी वीडियो मिस हुआ है तो आप उसे लाइव क्लास रिकॉर्डिंग ऑप्शन में जाके देख सकते हैं। तो तैयार हो जाइए। आप में से जिनको भी राइट आंसर्स पता है आप चैट सेक्शन में कमेंट करते रहिएगा। सबसे पहला क्वेश्चन आ चुका है स्क्रीन पे, किस मेन्यू में नॉर्मल व्यू विकल्प दिखाई देता है? देखिए एक बार हम थोड़ा सा लिब्रे ऑफिस इम्प्रेस का लेआउट भी देख लेते हैं, कौन-कौन से ऑप्शंस होते हैं, क्योंकि यहाँ से भी कई सारे क्वेश्चंस बनते हैं। लिब्रे ऑफिस इम्प्रेस एक प्रेजेंटेशन एप्लीकेशन है। जिस तरह से हम पावर पॉइंट इस्तेमाल करते हैं वैसे ही लिब्रे ऑफिस इम्प्रेस होता है। ये लिब्रे ऑफिस का एक टूल है प्रेजेंटेशन क्रिएट करने के लिए। तो आपके सिलेबस में लिब्रे ऑफिस दिया गया है जिसमें राइटर, कैल्क, इम्प्रेस इससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाएंगे। पेपर सॉल्यूशन के वीडियोस ऑलरेडी मैंने आपके कोर्स में ऐड कर दिया है, तो आप उसे भी देख लीजिए, उससे आपको एक बेसिक आइडिया मिल जाएगा किस तरह के question previous exam means जुलाई 2022 के एग्जाम में पूछे गए थे। तो जब भी हम लिब्रे ऑफिस इम्प्रेस ओपन करते हैं तो सबसे पहले कुछ इस तरह की स्क्रीन आती है। इसमें हमें टेम्पलेट सेलेक्ट करने का ऑप्शन मिलता है। इसमें काफी सारे रेडीमेड टेम्पलेट्स होते हैं, इसमें से आप कोई भी टेम्पलेट सेलेक्ट कर सकते हो। ये रेडीमेड डिजाइन एक तरह से हमारी प्रेजेंटेशन के लिए है। तो इनमें से हम अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से कोई भी टेम्पलेट सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे हम टेम्पलेट सेलेक्ट सेलेक्ट ये डिजाइन हमें मिल जाएगा एक तरीके से। इसको हम यूज करके कस्टमाइज कर सकते हैं। इसमें अपने प्रेजेंटेशन से रिलेटेड जो कंटेंट्स हैं, टेक्स्ट है, टेबल है, पिक्चर्स हैं, ग्राफिक्स है, वो सब इंसर्ट करके हम अपनी प्रेजेंटेशन क्रिएट कर सकते हैं। ओके, अगर हम यहाँ पे मेन्यूज की बात करें तो यहाँ से कई सारे क्वेश्चंस ये बनते हैं कि लिब्रे ऑफिस राइटर में कितने मेन्यूज होते हैं। सबसे पहला एक क्वेश्चन बनता है। एक क्वेश्चन बनता है लिब्रे ऑफिस इम्प्रेस का डिफॉल्ट फाइल नेम क्या है। तो देखिए अनटाइटल वन, ये Libre Office Writer, Calc, Impress, इन तीनों में डिफॉल्ट फाइल नेम क्या होता है, untitled one. Libre Office Impress में टोटल टेन मेन्यूज होते हैं, जबकि राइटर और कैल्क में कितने होते हैं, इलेवन। तो ये भी आपको याद रखना है, एग्जाम में हो सकता है पूछ लिया जाए लिब्रे ऑफिस इम्प्रेस में कितने मेन्यूज हैं, कौन कौन से मेन्यूज हैं, file, edit, view, insert, format, slide, slide show, tools, windows and help. Total इसमें कितने मेन्यूज हैं, टेन मेन्यूज हैं। ठीक है, इन मेन्यूज के बारे में ऑलरेडी मैंने अपने पेड कोर्स में जो वीडियोस प्रोवाइड किए हैं, आप में से सभी आ, लोगों ने शायद देख लिया होगा, कंप्लीट कर लिया होगा। तो वहाँ पे पूरा हमने इस ऑप्शंस के बारे में बताया, प्लस आपके सिलेबस में जितने टॉपिक्स हैं उस पर बेस्ड हमने प्रैक्टिकली इसको इम्प्लीमेंट करके बताया कि एक चीज़ काफ़ी डिटेल में डिस्कस की है। तो आप आ, आपके कोर्स में अवेलेबल सभी वीडियो लेक्चर्स को एक बार जरूर देखिएगा।
तो यहाँ पे क्वेश्चन में क्या पूछा गया, किस मेन्यू में नॉर्मल व्यू विकल्प दिखाई देता है। देखिए कई लोग कंफ्यूज हैं, जैसे कि राहुल ने बताया इंसर्ट मेन्यू। जब भी व्यू की बात की जाएगी तो व्यू मेन्यू में ही मिलता है आपको, ठीक है। आपको इंसर्ट मेन्यू से कंटेंट आप इंसर्ट कर सकते हो, जैसे आपको टेक्स्ट बॉक्स इंसर्ट करना है या टेबल इंसर्ट करनी है, ग्राफ इंसर्ट करना, वो आपको इंसर्ट मेन्यू में मिलेगा। बट व्यू मेन्यू में आपको व्यू से रिलेटेड सारे ऑप्शंस मिल जाएंगे। जैसे डिफॉल्ट क्या होता है, नॉर्मल होता है, आउटलाइन होता है, नोट्स व्यू होता है, स्लाइड सॉर्टर व्यू है। तो ये सब क्या है, व्यूज के ऑप्शंस होते हैं जो कि आपको व्यू मेन्यू के अंतर्गत मिलते हैं, ठीक है। तो ऑप्शन यहाँ पे सी राइट आंसर है। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी। व्यू मेन्यू में आपको क्या मिलता है, नॉर्मल व्यू विकल्प दिखाई देता है, और प्लस ये डिफॉल्ट व्यू भी होता है। अगर लिब्रे ऑफिस इंप्रेस में कौन सा डिफॉल्ट व्यू पूछा जाए तो ये नॉर्मल व्यू डिफॉल्ट व्यू होता है, और हम अपनी प्रेजेंटेशन भी नॉर्मल व्यू लेआउट में डिजाइन करते हैं। निम्न में से कौन सा उपकरण या टूल आपको स्टैंडर्ड प्लेस होल्डर का उपयोग किए बिना स्लाइड में पार्ट मींस टेक्स्ट जोड़ने में सक्षम बनाता है? यहाँ पे एक वर्ड आया प्लेस होल्डर। अब ये प्लेस होल्डर क्या होता है, जैसे हम यहाँ पे इंप्रेस को ओपन कर लें और आप यहाँ पे मैंने थोड़ा सा डार्क थीम सेलेक्ट किया है तो चीजें प्रॉपर हो सकता है आपको ना दिख रहे हो। यहाँ पे देखिए डॉटेड एक बाउंड्री लाइन आ रही, ये क्या है, प्लेस होल्डर्स होते हैं। इसमें आप, आप कुछ भी ऐड कर सकते हैं, जैसे आपको टेबल इंसर्ट करना है, चार्ट इंसर्ट करना है, टेक्स्ट आप इंसर्ट कर सकते हो, पिक्चर्स इंसर्ट कर सकते हो, इमेजेस या ग्राफिक्स को इंसर्ट कर सकते हो। तो ये प्लेस होल्डर्स होते हैं। इन केस हम यहाँ पे प्लेस होल्डर को डिलीट कर देते हैं। हमारे पास अभी दो प्लेस होल्डर्स थे, दोनों को हमने डिलीट कर दिया। अब आपको टेक्स्ट टाइप करना है, यहाँ पे आप कीबोर्ड पे टाइप करेंगे तो कुछ भी हमारी स्लाइड पे टाइप नहीं होता है, तो क्योंकि हमने यहाँ पे प्लेस होल्डर को डिलीट कर दिया है। प्लेस होल्डर क्या है, जो आपको डॉटेड लाइंस दिखती हैं, जो आपको स्लाइड पे डॉटेड लाइंस दिखती हैं, उसको हम क्या बोलते हैं, प्लेस होल्डर। अभी तक हम लोग प्लेस होल्डर को यूज करके टेक्स्ट को ऐड कर रहे थे, बट हमने क्या किया, यहाँ पे प्लेस होल्डर को डिलीट कर दिया। अब इस केस में आपको क्या करना है, आपको यहाँ पे टेक्स्ट बॉक्स इंसर्ट करना पड़ेगा। ये देखिए टेक्स्ट बॉक्स की शॉर्टकट की क्या होती है, F2, हो सकता है पूछ लिया जाए। तो यहाँ से आप टेक्स्ट बॉक्स डिजाइन कर आप इसके अंदर कोई भी टेक्स्ट डाल सकते हैं, ठीक है। तो आपको टेक्स्ट बॉक्स यहाँ पे इंसर्ट करना होगा। तो यही पूछा गया इस क्वेश्चन में, निम्न में से कौन सा उपकरण या टूल आपको स्टैंडर्ड प्लेस होल्डर का उपयोग किए बिना स्लाइड में टेक्स्ट जोड़ने में सक्षम बनाता है? किसका यूज करते हैं? Text box tool. Option A correct answer है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। आज हम यूनिट नंबर फाइव से रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस कर रहे हैं। आप में से हो सकता है बहुत से लोग लेट ज्वाइन कर रहे हैं। तो अगला क्वेश्चन देखिए, प्रेजेंटेशन में स्लाइड पर टाइमिंग फिक्स करने के लिए प्रयोग करते हैं।
प्रेजेंटेशन में स्लाइड पर टाइमिंग फिक्स करने के लिए क्या प्रयोग करते हैं? जैसे आप अपनी प्रेजेंटेशन को क्या करना चाहते हैं, ऑटोमेट करना चाहते हैं। हम स्लाइड से स्टार्ट करें और हर एक स्लाइड एक पर्टिकुलर टाइम पीरियड के बाद अपने आप दूसरी नेक्स्ट स्लाइड आ जाए और हर स्लाइड का एक अलग अलग अपना टाइम सेकंड टाइम ड्यूरेशन भी देना चाहते हैं। जैसे आप चाहते हैं कि टाइटल स्लाइड हमारी 20 सेकंड तक स्क्रीन पे रहनी चाहिए, सेकंड जो स्लाइड है वो 15 सेकंड तक हमारी स्क्रीन पे रहनी चाहिए, फिर अगली स्लाइड आपको लगता है 25 सेकंड तक स्क्रीन पे रहनी चाहिए, उसके बाद ऑटोमेटिक नेक्स्ट स्लाइड आए। तो इसके लिए एक ऑप्शन रहता है हमारे प्रेजेंटेशन एप्लीकेशंस में जिसको बोलते हैं rehearse timing, option A rehearse timing option का इस्तेमाल करके आप अपनी स्लाइड या प्रेजेंटेशन को फुल्ली ऑटोमेट कर सकते हैं। आपको यहाँ पे मैनुअली स्लाइड को चेंज करने की रिक्वायरमेंट नहीं रहती है। देखिए, देखिए, इंप्रेस में न्यूनतम जूम क्या है? न्यूनतम या मैक्सिमम दोनों पूछा जा सकता है, तो मिनिमम और मैक्सिमम दोनों एग्जाम में आ सकता है, पूछा जा सकता है जूम के बारे में। तो मिनिमम होता है 5% और मैक्सिमम इसमें होता है 3000%। याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, हो सकता है एग्जाम में पूछ लिया जाए। तो यहाँ पे न्यूनतम पूछा गया means option A correct answer है। और आज से हमारी एक ट्रिपल सी की क्लास स्टार्ट हो रही है यूट्यूब पे, बिल्कुल फ्री है। ट्रिपल सी का और आईटी टूल का सिलेबस बिल्कुल सेम है, तो आप चाहें तो इस फ्री क्लास को भी इस क्लास के जस्ट बाद शुरू होगी इस, आ, शाम को 8 बजे, तो आप इस क्लास के बाद तो चाहें तो कर सकते हैं, सकते हैं, सकते हैं, सकते हैं, सकते हैं GyanXp यूट्यूब चैनल पे, बिल्कुल फ्री है क्लास। इसमें हम चैप्टर वाइज सीरीज एक स्टार्ट करें जिसमें चैप्टर वाइज क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, जो कि आपके IT tools exams के लिए भी इंपॉर्टेंट हो सकता है। लिब्रे ऑफिस इंप्रेस में नेविगेटर की शॉर्टकट कुंजी क्या है? नेविगेटर क्या है? मैंने लिब्रे ऑफिस राइटर के जब क्वेश्चन डिस्कस कर रहे थे उस टाइम पे भी बताया था नेविगेटर क्या होता है। नेविगेटर एक तरह की ऐसी विंडो है जो कि आपके डॉक्यूमेंट में किसी पर्टिकुलर लोकेशन पे, किसी पर्टिकुलर टेबल पे या पर्टिकुलर इमेज पे, ग्राफ पे जाने के लिए आप डायरेक्टली उसके माध्यम से पहुंच सकते हैं। ये ऑप्शन कहाँ पे मिलता है आपको? व्यू मेन्यू के अंदर आपको जाना है और नीचे की तरफ आएंगे तो आपको यहाँ पे देखिए प्लस से plus shift plus F five shortcut की होती है, लेकिन याद रखिएगा राइटर में और कैल्क में नेविगेटर ओपन करने की शॉर्टकट की होती है एफ फाइव, दोनों में एफ फाइव है, बट यहाँ पे क्या होता है control plus shift plus F five. ऐसा क्यों किया गया, इसका रीजन है क्योंकि यहाँ पे एफ फाइव से आपका स्लाइड शो स्टार्ट हो जाता है और शिफ्ट प्लस एफ फाइव से क्या होता है, शिफ्ट प्लस एफ फाइव से शिफ्ट प्लस एफ फाइव से क्या होता है लिब्रे ऑफिस इंप्रेस में करंट स्लाइड से स्लाइड शो स्टार्ट कर सकते हैं। कहां से? करंट स्लाइड से या प्रेजेंट स्लाइड से स्लाइड शो स्टार्ट करने की शॉर्टकट की होती है शिफ्ट प्लस एफ फाइव और स्लाइड शो स्टार्ट करने की शॉर्टकट की एफ फाइव। इसी वजह से यहाँ पे नेविगेटर की शॉर्टकट की थोड़ी सी चेंज कर दी गई। कैल्क और राइटर में एफ फाइव होता है बट इंप्रेस में क्या होता है control plus shift plus F five.
और ये ऑप्शन कहाँ पे मिलेगा आपको? ये व्यू मेन्यू के अंतर्गत आता है। चलिए एक बार हम ओपन करके आपको दिखाते हैं नेविगेटर में क्या क्या चीजें आती हैं। अलग से एक विंडो आ गया। अब इस विंडो में देखिए आप किसी पर्टिकुलर स्लाइड पे जा सकते हैं डायरेक्टली यहीं से, या आप किसी शेप पे जा सकते हैं। अगर आपने टेबल इंसर्ट की है, हेडिंग इंसर्ट की है, तो आप उसमें कहीं पे भी मूव कर सकते हैं। यहाँ से डायरेक्टली क्लिक करके आप उस जगह पे पहुंच सकते हैं। तो बस यही इसका यूज होता है। स्लाइड शो में जाएंगे, जैसे कि मैंने बताया था स्लाइड शो मेन्यू के अंतर्गत आपको स्लाइड शो स्टार्ट करने की शॉर्टकट की क्या है, F5। Start from slide, slide shift plus F5। इसी वजह से नेविगेटर इनेबल करने की शॉर्टकट की क्या दी गई है, control plus shift plus F5। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा नेविगेटर की शॉर्टकट की क्या है, option B, control plus shift plus F5 इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, लिब्रे ऑफिस में कमेंट जोड़ने का विकल्प किस मेन्यू में होता है? आप राइटर में, कैल्क और इम्प्रेस इन तीनों में कमेंट ऐड कर सकते हैं। कमेंट ऐड करने के लिए आपको कहां पे जाना है, इंसर्ट मेन्यू में। यहाँ पे देखिए कमेंट का ऑप्शन दिया गया और इसकी शॉर्टकट की तीनों में सेम है। अगर एक को याद कर लेते हैं तो Libre Office Writer, Calc, Impress इन तीनों के लिए सेम होता है, control plus alt plus C ये तीनों के लिए सेम है। तो वेरी गुड इवनिंग, good evening. तो यहाँ पे पूछा गया कमेंट इंसर्ट करने का ऑप्शन कहाँ पे, insert menu, option C is the right answer. अगला क्वेश्चन देखिए, लिब्रे ऑफिस इंप्रेस में स्थिति और आकार के लिए शॉर्टकट कुंजी क्या है? आप पोजीशन पता करना चाहते हैं, जैसे आपकी स्लाइड है, इस स्लाइड में आपने कोई शेप इंसर्ट किया, जैसे कोई ट्रायंगल इंसर्ट कर दिया। अब इसका आप साइज पता करना चाहते हैं या पोजीशन पता करना चाहते हैं कि आपके स्लाइड में किस पोजीशन पे है, तो ये पता करने के लिए आपको लिब्रे ऑफिस इंप्रेस में एक शॉर्टकट की दिया गया है जो कि होता है F4। जैसे आप F4 प्रेस करेंगे आपको इस सेलेक्टेड शेप का पोजीशन एंड साइज दोनों दिखाई पड़ेगा। तो option B F4 is the right answer. अगला क्वेश्चन है, लिब्रे ऑफिस इंप्रेस में एक पेज पर अधिकतम कितने हैंडआउट प्रिंट कर सकते हैं? अब आप में से कई लोग शायद हैंडआउट के बारे में नहीं जानते होंगे। हैंडआउट होता क्या है? हैंडआउट कहां से प्रिंट करेंगे? आपको जाना है फाइल मेन्यू में। फाइल मेन्यू में आप जाएंगे प्रिंट ऑप्शन पे। प्रिंट ऑप्शन कई सारी कई सारी चीजें सारी चीजें सारी चीजें अलग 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 चीजों को प्रिंट करने का ऑप्शन मिलता है। क्या आप प्रिंट करना चाहते हैं वो आपके ऊपर डिपेंड करेगा। जैसे यहां पे देखिए ऑल स्लाइड या फिर सेलेक्टेड स्लाइड आप प्रिंट कर सकते हैं।
आप इसमें से ऑड इवन भी सेलेक्ट कर सकते हैं, ऐसा भी ऑप्शन दिया गया है। प्लस यहाँ से जब आप आते हैं तो देखिए आपके पास चार अलग अलग ऑप्शन मिल जाते हैं। अभी बाय डिफॉल्ट क्या आपको प्रिंट करने का ऑप्शन मिल रहा है, स्लाइड्स। आप चाहें तो प्रिंट कर सकते हैं, कर सकते हैं और आउटलाइन प्रिंट कर सकते हैं। आउटलाइन में क्या मिलता है, सिर्फ आपको बुलेट्स दिखेंगे, इसमें कोई भी ग्राफिक्स या इमेज दिखाई नहीं पड़ता है। आउटलाइन अगर आप प्रिंट करेंगे तो सिर्फ आपको कुछ बुलेट्स में हेडिंग्स मिलेंगी। नोट्स प्रिंट कर सकते हैं आप, जब स्लाइड बनाते हैं तो किसी भी स्लाइड के बारे में कुछ नोट्स ऐड कर सकते हैं, उसके नीचे आप इसके बारे में कुछ लिख सकते हैं। तो ये अगर आपको सिर्फ ये नोट्स प्रिंट करना है देन आप नोट्स ऑप्शन का इस्तेमाल कर सकते हैं। और हर एक स्लाइड की अगर आपको एक प्रिंटेड कॉपी चाहिए, एक तरह से ऑडियंस नोट्स होता है, अगर आप प्रिंट करना चाहते हैं तो आप क्या प्रिंट करेंगे, हैंडआउट्स को। तो ये ऑप्शन आपको कहाँ मिलेंगे, प्रिंट डायलॉग बॉक्स के अंदर। अभी यहाँ पे क्या है, स्लाइड, एक बार अगर हैंडआउट सेलेक्ट कर लें तो हैंडआउट में आपको ऑप्शन मिल जाएंगे, कितने handout according to the layout, आप इसमें कितने हैंडआउट पर पेज प्रिंट करना चाहते हैं। नीचे जाइए, ऑप्शन आपको मिल जाएगा। बट इसमें एक ऑप्शन होता है, अगर आप मैनुअली टाइप करते हैं इस जगह पे जाके मैनुअली नंबर ऑफ कॉपीज अगर आप सेलेक्ट करेंगे तो 32 मैक्सिमम तक आप प्रिंट कर सकते हैं। एक पेज पर कितनी स्लाइड प्रिंट की जा सकती है, 32। ऑप्शन डी करेक्ट आंसर है। बट याद रखिएगा लिब्रे ऑफिस पावर पॉइंट की अगर हम बात करें तो उसमें 9 होता है। पावर पॉइंट में अधिकतम कितनी स्लाइड्स प्रिंट कर सकते हैं या कितने हैंडआउट प्रिंट कर सकते हैं एक पेज पे, मैक्सिमम 9। बट इसमें आप चाहें तो मैक्सिमम 32 तक प्रिंट कर सकते हैं। हालांकि 32 में आपको कुछ दिखेगा नहीं, बहुत छोटी छोटी पिक्चर्स आएंगी स्लाइड्स के, इसमें कुछ भी टेक्स्ट या आ, जो इमेज वगैरह है वो विजिबल नहीं होगा प्रॉपर। तो 9 मैक्सिमम इसमें 32 कर सकते हैं, जबकि पावर पॉइंट में क्या होता है 9। राहुल ने बताया 9, हाँ बिल्कुल सही, बट ये पावर पॉइंट के लिए, लिब्रे ऑफिस में आप 32 तक मैक्सिमम प्रिंट कर सकते हैं। तो option D is the right answer. Next question देखिए, लिब्रे ऑफिस में इंप्रेस फाइंड एंड रिप्लेस का ऑप्शन किस मेन्यू में होता है? लिब्रे ऑफिस इंप्रेस में फाइंड एंड रिप्लेस का ऑप्शन किस मेन्यू में होता है? तो फाइंड एंड रिप्लेस का जो ऑप्शन है वो तीनों में, मींस राइटर, कैल्क, इंप्रेस, इन तीनों में सेम मेन्यू के अंदर आपको मिलेगा। ये मेन्यू कौन सा होता है? एडिट मेन्यू। कहां पे मिलता है? एडिट मेन्यू में। चाहे तो आप देख लीजिए, आपको राइटर, कैल्क, इंप्रेस इन तीनों के एडिट मेन्यू में आपको ये ऑप्शन मिल जाएगा। एडिट में जाएंगे, यहाँ पे देखिए फाइंड एंड रिप्लेस का ऑप्शन दिया गया है। इसकी शॉर्टकट की बहुत कॉमन है, याद भी होना चाहिए, कंट्रोल प्लस एच, ये फाइंड एंड रिप्लेस की शॉर्टकट की है। तो option B edit menu is the right answer. Libre Office में मेन्यू की संख्या, लिब्रे ऑफिस इंप्रेस में मेन्यू की संख्या, यहाँ पे इंप्रेस होना चाहिए था, लिब्रे ऑफिस इंप्रेस में मेन्यू की संख्या कितनी है? इसको जस्ट ट्रांसलेट किया गया तो थोड़ा सा करेक्शन यहाँ पे होना चाहिए हिंदी में। लिब्रे ऑफिस इंप्रेस में मेन्यू की संख्या कितनी है? Option A ten. Libre Office Impress के लिए एक्सटेंशन क्या है? लिब्रे ऑफिस इंप्रेस में जो फाइल बनती है उसका डिफॉल्ट एक्सटेंशन क्या होता है? मींस उसका फाइल टाइप क्या होता है? आपको याद रखना है डॉट ओडीटी, ये किसके लिए होता है? राइटर के लिए, ओपन डॉक्यूमेंट टेक्स्ट। और इंप्रेस सॉरी कैल्क के लिए क्या होता है? Dot ODS, open document spreadsheet. और इसी तरह से लिब्रे ऑफिस इंप्रेस के लिए होता है dot ODT, open document presentation. तो ये इंप्रेस का डिफॉल्ट फाइल एक्सटेंशन है। Option C is the right answer, ODP. Option C बिल्कुल सही आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिए, प्रेजेंटेशन डिजाइन को स्लाइड के लिए स्वरूपण, फॉर्मेटिंग और लेआउट को रेगुलेट करता है, आमतौर पर क्या कहा जाता है? शुरुआत में मैंने इसके बारे में बताया था, बट इसको थोड़ा सा एक स्टेटमेंट के माध्यम से पूछा गया। इनमें से क्या ऐसा है जो फॉर्मेटिंग और लेआउट को रेगुलेट करता है? ये होता है टेम्पलेट। टेम्पलेट आप बना भी सकते हैं और इसमें पहले से रेडीमेड टेम्पलेट्स रहते हैं जिनको आप यूज कर सकते हैं, जो कि एक तरह की प्रॉपर फॉर्मेटिंग होती है, इसमें लेआउट होता है, डिजाइन्स होते हैं, कलर स्कीम्स होते हैं, ये टेम्पलेट में रहता है। आप अपना खुद का भी टेम्पलेट बना सकते हैं, प्लस रेडीमेड टेम्पलेट का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो option B is the right answer. Slide में टेबल्स कैसे डालें? मीन्स अगर आप लिब्रे ऑफिस इंप्रेस में कोई टेबल इंसर्ट करना चाहते हैं तो आप कैसे डाल सकते हैं? टेबल इंसर्ट करने का विकल्प कहां पर होता है? देखिए राइटर में टेबल मेन्यू होता है, राइटर में एक अलग से मेन्यू दिया गया है। अगर राइटर में पूछा जाएगा तो टेबल मेन्यू से डालते हैं। शॉर्टकट की क्या होती है राइटर में? कंट्रोल प्लस एफ ट्वेल्व का इस्तेमाल करते हैं टेबल इंसर्ट करने के लिए। बट अगर आप लिब्रे ऑफिस इंप्रेस में जाएंगे तो आपको यहाँ पे इंसर्ट मेन्यू से टेबल ऑप्शन मिलता है। यहाँ पे यहाँ पे डायरेक्ट डायरेक्ट कोई इसकी शॉर्टकट की डिफाइन नहीं है, हालांकि आप चाहें तो कस्टमाइज करके डिफाइन कर सकते हैं, बट यहाँ पे कोई डायरेक्ट शॉर्टकट की इसके लिए असाइन नहीं की गई है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इंसर्ट मेन्यू से टेबल इंसर्ट करें या डालें। ऑप्शन ए करेक्ट आंसर है। इंसर्ट मेन्यू से आप टेबल जोड़ सकते हैं, डाल सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए और बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा।
लिब्रे ऑफिस इंप्रेस व्यू जो केवल टेक्स्ट प्रदर्शित करता है, ऐसा कौन सा व्यू होता है लिब्रे ऑफिस इंप्रेस में जो सिर्फ आपको टेक्स्ट दिखाई देता है या उसमें सिर्फ टेक्स्ट आपको दिखाई पड़ेगा। हो सकता है आपकी स्लाइड में काफी सारी टेबल्स, ग्राफिक्स, इमेजेस, ये सारी चीजें हैं, बट जब आप इस व्यू में जाते हैं तो उस टाइम पे आपको सिर्फ क्या दिखेगा, टेक्स्ट दिखता है। ऐसा कौन सा व्यू है, इसको बोलते हैं outline view. Option A is the right answer. Outline view में आपको सिर्फ टेक्स्ट हेडिंग्स दिखेंगे बुलेट्स के फॉर्म में, और अदर ग्राफिक्स जो कंटेंट है वो आपको यहाँ पे विजिबल नहीं होता है। निम्न में से क्या इंप्रेस के एडिट मेन्यू का ऑप्शन नहीं है? निम्नलिखित में से क्या इंप्रेस मेन्यू के एडिट का ऑप्शन नहीं है? सॉरी, लिब्रे ऑफिस इंप्रेस के एडिट मेन्यू का ऑप्शन नहीं, इनमें से कौन सा एडिट मेन्यू में ऑप्शन नहीं होता है? जैसे कि इसका नाम है एडिट। एडिट मेन्यू में आपको क्या क्या मिलता है? कट, कॉपी, पेस्ट, ये सारे ऑप्शन मिल जाते हैं। डुप्लीकेट का भी ऑप्शन मिल जाएगा। डुप्लीकेट का इस्तेमाल कहाँ करेंगे? जैसे आपने एक शेप इंसर्ट किया, एक ट्रायंगल इंसर्ट कर दिया है, ऐसा ही ट्रायंगल आपको फिर से चाहिए आपकी किसी दूसरी स्लाइड में, तो आप डुप्लीकेट ऑप्शन का इस्तेमाल कर सकते हैं जो कि एडिट मेन्यू में होता है। ऑप्शन डी करेक्ट आंसर हो जाएगा पेज सेटअप। ये ऑप्शन यहाँ पर नहीं होता है, ठीक है, तो ये ऑप्शन आपको यहाँ पर नहीं मिलेगा। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option D page setup option आपको यहाँ पे नहीं मिलेगा। हैंडआउट प्रिंट करते समय निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प नहीं है? हैंडआउट प्रिंट करते समय निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प नहीं है? अभी अभी मैंने इसको दिखाया था, एक बार फिर से देख लीजिए। हैंडआउट में कुछ डिफॉल्ट ऑप्शंस रहते हैं, कौन कौन से ऑप्शंस हैं वो आपको देखना है। यहाँ पे जाएंगे, स्लाइड की जगह पे हम हैंडआउट सेलेक्ट कर लेते हैं। हैंडआउट सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आपको देखना है, देखिए यहाँ पे स्लाइड वन, टू, थ्री, फोर, सिक्स और नाइन, यहाँ पे देखिए फाइव मिसिंग है, फाइव और सेवन और एट मिसिंग है, फाइव, सेवन और एट यहाँ पे मिसिंग है। ओके, तो यही बस पूछा भी गया है इस क्वेश्चन में, इनमें से क्या मिसिंग होता है, इनमें से क्या मिसिंग है। तो ऑप्शन बी करेक्ट आंसर है। प्लीज आप दोबारा से कॉल रिक्वेस्ट कर लीजिए, एक्सेप्ट नहीं हो रहा है अभी। तो ऑप्शन बी पांच प्रति पेज पांच स्लाइड या फाइव स्लाइड पर पेज, ये ऑप्शन वहां पर नहीं दिया गया है।
इकाइयों में गणना का समय शुरू होगा, मींस अगर आप अपनी प्रेजेंटेशन को ऑटोमेट करना चाहते हैं यूजिंग रिहर्स ऑप्शन के थ्रू, तो उसमें जब आप टाइमिंग स्टार्ट होती है, हर एक स्लाइड में जो टाइमिंग ऐड की जाती है, कौन सी स्लाइड कितने मिनट या कितने सेकंड तक रहेगी, इसकी बेसिक यूनिट क्या होती है, मीन्स समय की शुरुआत किसमें होती है, मिली सेकेंड, माइक्रो सेकेंड या सेकेंड या मिनट्स, किसमें शुरुआत होती है। तो स्लाइड की जो टाइमिंग है वो सेकंड्स में रिकॉर्ड होती है। तो ऑप्शन डी करेक्ट आंसर हो जाएगा सेकंड्स। क्या है? ऑप्शन डी सेकंड्स। ये सबसे मिनिमम या स्मॉलेस्ट यूनिट होता है रिहर्स टाइमिंग के लिए। लिब्रे ऑफिस में डुप्लीकेट आकृतियों की शॉर्टकट की, डुप्लीकेट आकृतियों की शॉर्टकट की, इनमें से कौन सा ऑप्शन आप यूज करेंगे जिसके थ्रू आप किसी एलिमेंट को आप डुप्लीकेट कर सकते हैं। ये ऑप्शन आपको मिलता है एडिट मेन्यू में, बट इसके लिए एक शॉर्टकट की भी डिफाइन कर दी गई, आप चाहें तो इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। शिफ्ट प्लस एफ थ्री, कौन सी शॉर्टकट की यूज करेंगे? शिफ्ट प्लस एफ थ्री। आपको सबसे पहले शेप सेलेक्ट करना है, उसके बाद shift plus F three shortcut key press करेंगे और इसकी डुप्लीकेट कॉपी तैयार हो जाएगी। तो option B is the correct answer. यदि आपको प्रस्तुति मींस प्रेजेंटेशन में सभी स्लाइड समान दिखाना है, आप सिमिलर स्लाइड दिखाना चाहते हैं अपनी प्रेजेंटेशन के अंदर, तो आपको निम्नलिखित में से किसका उपयोग करना चाहिए? आपको निम्नलिखित में से किसका उपयोग करना चाहिए? जी बताइए, क्या क्वेरी आपकी? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा आपको एक डिजाइन टेम्पलेट का इस्तेमाल करना है। क्या यूज करेंगे? Design template. Option D is the right answer. ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए। इंप्रेस स्लाइड को किसके द्वारा दूर से नियंत्रित किया जा सकता है? इंप्रेस स्लाइड को किसके द्वारा दूर से नियंत्रित किया जा सकता है? जी प्लीज जल्दी से कोई क्वेश्चन अपना पूछिए, जो भी क्वेश्चन है आपका।
हेलो।
जी बताइए,
हेलो। जी सर, मुझे जानना था O LEVEL करने के पश्चात गवर्नमेंट के अलावा प्राइवेट में क्या स्कोप है सर?
क्या पूछ रहे हैं? आपकी आवाज प्रॉपर नहीं आ रही है।
जी मैं ये कह रहा था सर कि O LEVEL करने के पश्चात गवर्नमेंट सेक्टर के अलावा प्राइवेट सेक्टर में क्या स्कोप है?
देखिए वैसे तो कोई भी कोर्स कर लीजिए, प्राइवेट सेक्टर और गवर्नमेंट सेक्टर दोनों में कोई वैकेंसी नहीं है, ठीक है। बट हाँ, प्राइवेट सेक्टर में O LEVEL की क्या डिमांड है, जैसे कि कंप्यूटर ऑपरेटर की जो वैकेंसीज निकलती हैं उसमें आप जा सकते हो। प्लस आ, अगर हम बात करें गवर्नमेंट में तो बहुत सारी ऐसी वैकेंसीज आती हैं जिसमें मिनिमम एक सर्टिफिकेशन कोर्स आपके पास O LEVEL या वन ईयर का सर्टिफिकेशन कोर्स कंप्यूटर का मांगते हैं, तो उसमें आप एलिजिबल हो जाएंगे, ठीक है। प्राइवेट सेक्टर में अगर आप जाएंगे तो दो तरह की वैकेंसीज होती हैं, एक तो जूनियर प्रोग्रामर की वैकेंसी आती है, बट प्राइवेट सेक्टर में थोड़ा सा लिमिटेशन है, ठीक है।
सर
जूनियर प्रोग्रामर की वैकेंसी आती है, उसमें आप O LEVEL के सर्टिफिकेशन के थ्रू आप जा सकते हो, बट इसके लिए आपको प्रैक्टिकल नॉलेज होना चाहिए, तभी वो कंपनी आपको जॉब देगी। और कंप्यूटर ऑपरेटर के केसेस में कंप्यूटर ऑपरेटर के लिए भी आप अप्लाई कर सकते हो, जा सकते हो, बट इसमें भी आपको प्रैक्टिकल नॉलेज होना चाहिए।
सर जैसे सर जैसे बीसीए लेवल की नौकरियां निकलती है IT sector में। हेलो।
आपकी आवाज़ क्लियर नहीं आ रही, प्लीज़ दोबारा से कॉल कर लीजिए, या फिर इस टाइप की जो क्वेरीज है आप डायरेक्ट हमें व्हाट्सएप पे डिस्कस कर लीजिएगा, हम आपको बता देंगे, ठीक है।
सर, सर मैं ये कह रहा था।
प्लीज़ ये वाली क्वेरी जो है वो क्लास के लास्ट में कर दीजिए, क्योंकि क्योंकि क्लास इन सब चीज़ों से बीच में इंटरप्ट होती है।
हेलो।
आपको क्वेश्चन से रिलेटेड कोई भी क्वेरी है तो आप पूछ लीजिए, बाकी अगर आ, हम ये डिस्कस कर लेंगे, लास्ट में आप डिस्कस कीजिएगा, हम बता देंगे आपको, ठीक है।
धन्यवाद सर।
इंप्रेस स्लाइड को किसके द्वारा दूर से नियंत्रित किया जा सकता है? ऑप्शन बी, एक ब्लूटूथ डिवाइस आता है जिसके थ्रू आप अपनी स्लाइड को रिमोटली कंट्रोल कर सकते हैं, दूर से भी आप नेविगेट कर सकते हैं स्लाइड्स में। प्रेजेंटेशन में एनिमेशन स्कीम को लागू किया जा सकता है। प्रेजेंटेशन में एनिमेशन स्कीम को लागू किया जा सकता है। आप एनिमेशन कहां पर अप्लाई कर सकते हैं? दो वर्ड्स होते हैं यहाँ पे, एक होता है ट्रांजिशन, दूसरा होता है एनिमेशन। अब ट्रांजिशन और एनिमेशन में बेसिक क्या डिफरेंस है? देखिए ट्रांजिशन कब दिखता है आपको? जब एक स्लाइड से दूसरी स्लाइड पर आप स्विच करते हो, तो जो इफेक्ट आपको यहाँ पे दिखता है उसको क्या बोलते हैं? ट्रांजिशन इफेक्ट। जैसे कि अभी आपको एक छोटा सा इफेक्ट दिखेगा स्क्रीन पे, तो ये क्या है? ट्रांजिशन इफेक्ट। जब हम स्लाइड चेंज करते हैं तो आपको यहाँ पे ट्रांजिशन इफेक्ट आता है, ठीक है। बट जो एनिमेशन होता है स्लाइड के अंदर जो ऑब्जेक्ट होते हैं, जैसे आपने कोई इमेज इंसर्ट की या कोई शेप इंसर्ट किया, टेक्स्ट इंसर्ट किया, उस पर आप जो इफेक्ट अप्लाई करते हो उसको एनिमेशन इफेक्ट के नाम से जानते हैं। अब पूछा गया प्रेजेंटेशन में एनिमेशन स्कीम को कहां पर लागू किया जाता है? आप सभी स्लाइड पर लागू कर सकते हैं, सेलेक्टेड स्लाइड पर आप लागू कर सकते हैं और करंट स्लाइड पर भी लागू कर सकते हैं। Means option D is the right answer.
ऊपर के सभी या फिर ऑल ऑफ द अबव। अगला क्वेश्चन देखिए, अपनी स्लाइड के लिए लेआउट डिजाइन करने का सबसे अच्छा तरीका क्या है? अपनी स्लाइड के लिए लेआउट डिजाइन करने का सबसे अच्छा तरीका क्या है? अब ये थोड़ा सा लॉजिकल क्वेश्चन है, इसका राइट आंसर क्या होगा आप में से जिनको भी समझ में आ रहा है बताइए, बट इससे पहले कॉन्सेप्ट समझ लीजिए होता क्या है। जब भी हम कोई स्लाइड बनाते हैं, कोई प्रेजेंटेशन बनाते हैं, तो हमारी अपनी खुद की रिक्वायरमेंट होती है और हर एक स्लाइड पे एक पर्टिकुलर टॉपिक पे बेस्ड कंटेंट होता है, तो कंटेंट के हिसाब से वहां पे उसका लेआउट भी अलग होता है, क्योंकि सभी स्लाइड्स में सिमिलर कंटेंट नहीं हो सकता है, अलग-अलग टाइप की कंटेंट्स रखेंगे तो वहां पे उसका डिजाइन भी अलग-अलग होगा, मीन्स उसका लेआउट भी अलग-अलग होना चाहिए। हो सकता है उसमें एक बॉक्स की रिक्वायरमेंट हो, दूसरे में हमें टेबल दिखानी है, चौथे में हमें क्या करना है, एक चार्ट इंसर्ट करना है। तो हर एक स्लाइड का एक लेआउट वो डिफरेंट लेआउट होना चाहिए, मे बी होता ही है कई बार। तो बस वहीं से इस क्वेश्चन को पूछा गया, थोड़ा सा लॉजिकल क्वेश्चन है। ऑप्शन बी देखिए, प्रत्येक नई स्लाइड के लिए स्लाइड लेआउट टास्क पेन से एक लेआउट का चयन करें जो आपकी रिक्वायरमेंट के हिसाब से सूटेबल हो। हर बार आपको एक नई स्लाइड के लिए क्या करना है, एक नया स्लाइड लेआउट सेलेक्ट करना है लेआउट पेन से, जो कि आपको साइड में दिखता है। अगर आपने साइड बार इनेबल किया है तो आपको ये साइड में दिखेगा, राइट हैंड साइड में आता है, वहां से आप लेआउट सेलेक्ट कर सकते हैं। तो option B is the right answer. अगला क्वेश्चन देखिए, वैसे आप में से बहुत से लोग सोच रहे होंगे सर ये कैसे करेंगे। चलिए यहां से हम साइड बार इनेबल कर लेते हैं, एक नया कोई स्लाइड इंसर्ट करेंगे, न्यू स्लाइड, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए आपके पास अभी एनिमेशन स्कीम हमने सेलेक्ट कर रखी है। आप देखिए यहाँ पे लेआउट देखिए आपको दिखेंगे, जैसे ब्लैंक, ये टाइटल स्लाइड हो गया, टाइटल कंटेंट स्लाइड हो गया, तो इस तरह के आपको लेआउट्स मिलते हैं। इनमें से आप कोई भी लेआउट सेलेक्ट कर सकते हैं, जैसे इसको हमने सेलेक्ट किया, या फिर ये, या फिर ये। अब जैसी रिक्वायरमेंट है उसके हिसाब से आप यहाँ पे लेआउट इंसर्ट कर सकते हैं, जोड़ सकते हैं अपनी स्लाइड में। ये लेआउट हो गया। जी बताइए,
हेलो।
जी बताइए।
सर आवाज़ क्लियर नहीं आ रही थी और ये वीडियो अभी तक रुका हुआ था।
प्लीज आप में से और कोई आ, कमेंट करके बताइए, क्या आवाज़ का कोई इशू आ रहा है? क्योंकि मे बी आपके साइड में नेटवर्क का इशू भी हो सकता है, इसकी वजह से भी आ, वीडियो फ्रीज हो सकता है।
तो पढ़ने का टाइम बचा है।
Okay sir.
ठीक है, अगर कोई इशू आ रहा है तो प्लीज़ जल्दी से बताइएगा हमें। यस रवि, रवि, क्या आवाज में कोई इशू आ रहा है या फिर स्क्रीन फ्रीज हो रहा है, प्लीज बताइए।
आवाज़ ठीक आ रहा है सर।
ठीक है, ओके, थैंक यू। तो देखिए यहाँ पे लेआउट से रिलेटेड भी एक क्वेश्चन पूछा जा सकता है, कितने लेआउट होते हैं। तो यहाँ पे देखिए कितने प्रकार के लेआउट दिए गए हैं। टोटल नंबर ऑफ लेआउट कितने हैं, ट्वेल्व लेआउट हैं। कितने लेआउट होते हैं, ट्वेल्व। अब आप यहाँ से देखिए वन टू थ्री फोर हैं, फोर हैं, फोर हैं। तो टोटल कितने लेआउट हो जाएंगे, ये डिफॉल्ट लेआउट होते हैं ट्वेल्व। इनमें से आप कोई भी अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से सेलेक्ट कर सकते हो। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा, हैंडआउट मास्टर द्वारा परिभाषित किया गया है। किसको परिभाषित किया जाता है, हैंडआउट मास्टर के द्वारा क्या परिभाषित किया जाता है। हैंडआउट जो कि हमारी स्लाइड का प्रिंटेड कॉपी होता है, उसका डिजाइन कैसा होना चाहिए, उसमें हेडर या फुटर आप ऐड करना चाहते हैं तो ये कर सकते हैं, उसके साथ में कुछ और कस्टमाइजेशन करना चाहते हैं तो ये चीजें हम कहाँ से करते हैं, किसके द्वारा करते हैं। हैंडआउट लेआउट डिजाइन करने के लिए हम किसका इस्तेमाल करते हैं, मास्टर हैंडआउट का। Option is the right answer. Master handout का इस्तेमाल करते हैं हैंडआउट का लेआउट फिक्स करने के लिए। आप सभी स्लाइड को बैकग्राउंड इमेज को जोड़कर एक समान उपस्थिति कैसे बना सकते हैं, एक सिमिलर लुक आप देना चाहते हैं तो आप इनमें से किसका इस्तेमाल करेंगे। जैसे आप बैकग्राउंड में एक इमेज जोड़ना चाहते हैं और आप चाहते हैं कि सभी स्लाइड में ऑटोमेटिक ये इमेज ऐड हो जाए, तो उस केस में आप क्या करेंगे, स्लाइड मास्टर को आप एडिट करेंगे। ऐसे ही अगर मान लीजिए आपने कोई स्लाइड बनाई है, प्रेजेंटेशन बनाई है, उसमें कई सारी स्लाइड्स हैं, इस तरह से हमारे पास कई सारी स्लाइड्स हैं। अब आपको लगता है कि आपको अपनी कंपनी का यहाँ पे लोगो इंसर्ट करना है, हम चाहते हैं कि एक ही स्लाइड पे इंसर्ट करें और वो बाकी सभी स्लाइड्स में ऑटोमेटिक ऐड हो जाए। ऐसा करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, स्लाइड मास्टर को एडिट करना पड़ेगा और वहां पे जाके जब आप लोगो फिक्स कर देंगे तो ऑटोमेटिक बाकी अदर स्लाइड्स पे एक पर्टिकुलर लोकेशन पे जाके वो ऑटोमेटिक ऐड हो जाएगा। तो आपको हर एक स्लाइड पे जाके अलग से वो लोगो या फिर पिक्चर या इमेज इंसर्ट करने की जरूरत नहीं होगी। ऐसे अगर आप बैकग्राउंड चेंज करना चाहते हैं, बैकग्राउंड में कोई इमेज लगाना चाहते हैं तो भी आप स्लाइड मास्टर के थ्रू कर सकते हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, स्लाइड मास्टर को एडिट करें अगर आप बैकग्राउंड में एक इमेज लगाना चाहते हैं। स्लाइड शो का विकल्प किस मेन्यू में होता है? स्लाइड शो आप कहां से स्टार्ट कर सकते हैं? स्लाइड शो स्टार्ट करने की शॉर्टकट की क्या है? F5 और शिफ्ट प्लस F5, ये दो शॉर्टकट कीज हम यूज कर सकते हैं स्लाइड शो स्टार्ट करने के लिए। पहली है ये फर्स्ट स्लाइड से स्लाइड शो स्टार्ट करेगी, और जो शिफ्ट प्लस F5 होता है ये कहां से स्टार्ट करता है? करंट स्लाइड से स्लाइड शो स्टार्ट करने की शॉर्टकट की है शिफ्ट प्लस F5। तो स्लाइड शो का विकल्प किस मेन्यू में होता है? अलग से एक मेन्यू दिया गया है जिसका नाम है स्लाइड शो।
ऑप्शन बी, इस मेन्यू से आप स्लाइड शो स्टार्ट कर सकते हैं। जैसे देखिए यहाँ पे आपके पास एक क्या कर क्या कर क्या कर क्या कर क्या कर क्या कर सकते हैं, जैसे न्यू स्लाइड ऐड करनी। अच्छा हाँ, यहाँ से एक और आ, मुझे क्वेश्चन याद आ रहा है, न्यू स्लाइड ऐड करने की शॉर्टकट की भी एग्जाम में पूछी जा सकती है, तो कंट्रोल प्लस एम होता है। यहाँ से आप स्लाइड को डुप्लीकेट कर सकते हैं, स्लाइड को डिलीट कर सकते हैं। ये सारे ऑप्शंस मींस यहाँ पे स्लाइड के डिजाइन से रिलेटेड चीजें आपको यहाँ पे मिल जाएंगी, उसके लेआउट से रिलेटेड चीजें आपको यहाँ पे मिल जाएंगी। बट अगर आपको स्लाइड शो स्टार्ट करना है तो आपको स्लाइड शो ऑप्शन पे जाना पड़ेगा और यहीं से आपको रिहर्स टाइमिंग ऐड करने का भी ऑप्शन मिलता है। अगर एग्जाम में कहीं पूछा जाए कि रिहर्स टाइमिंग हम कहाँ से किस मेन्यू से ऐड कर सकते हैं, तो ये आपको स्लाइड शो मेन्यू से ऐड करने का ऑप्शन मिलता है। यहाँ से आप यहाँ से कस्टम स्लाइड शो भी सेट कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए आपकी स्लाइड में टोटल, आपकी प्रेजेंटेशन में टोटल 15 स्लाइड्स हैं, बट आप उनमें से सभी स्लाइड्स नहीं दिखाना चाहते हैं, कुछ स्लाइड्स दिखाना चाहते हैं, तो आप यहाँ से कस्टमाइज भी कर सकते हैं। स्लाइड शो की जो सेटिंग्स होती हैं वो भी आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं आप अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option B, slide show option से हम स्लाइड शो स्टार्ट करते हैं। तो बस ये था आज की रिवीजन क्लास का लास्ट क्वेश्चन। आज से हमारी एक ट्रिपल सी की रिवीजन क्लास स्टार्ट हो रही। इवन इसमें हम 2023 के लिए चैप्टर वाइज सीरीज लेके आ रहे हैं, जो कि हमारे यूट्यूब चैनल पे बिल्कुल फ्री रहेगा। आप सभी का सिलेबस जो IT tool का सिलेबस और ट्रिपल सी का सिलेबस है सिमिलर है, सेम है। तो ये क्लास बिल्कुल फ्री है यूट्यूब पे। आप चाहें तो इस क्लास को भी इस क्लास के जस्ट बाद शाम 8 बजे से होगी, तो आप लोग भी इस क्लास को ज्वाइन कर सकते हैं। ठीक है, और इस वीक हम मॉडल पेपर भी प्रोवाइड करने वाले हैं IT tools का, तो आप सब तैयार रहिएगा।
हेलो।
जी रवि बताइए।
हेलो। सर एक क्वेश्चन है, देख लीजिए इसी का। हेलो।
आप कमेंट सेक्शन में भेज दीजिए, हम नेक्स्ट क्लास में उसको डिस्कस कर लेंगे।
इसी का है सर, इनमें से कौन एक सर्च इंजन है? एक मिनट सुन लीजिए सर।
हाँ हाँ ठीक है, आप चैट सेक्शन में टाइप करके भेज दीजिए प्रॉपर तरीके से, या फिर बताइए क्या है।
चैट सेक्शन में इसी में
आप बता दीजिए क्या है जल्दी से
इनमें से कौन सर्च इंजन नहीं है? ऑप्शन सुनिए सर।
बताइए।
गूगल, दूसरा जीमेल, तीसरा माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस, चौथा विंडोज।
इनमें से कौन सा सर्च इंजन नहीं है? पहली बात तो क्वेश्चन ही गलत है, इसमें होना चाहिए कौन सा सर्च इंजन है।
हाँ। तो इसीलिए सर ये क्वेश्चन मैं लिख लिया हूँ, कंफ्यूजन इसमें है तो गूगल।
ये कहाँ कहाँ से मिला आपको क्वेश्चन?
ये सर क्वेश्चन मिला आज अगस्त वाले पेपर में से।
हाँ, ऐसे कई सारे क्वेश्चन थे जो लगभग पाँच छः ऐसे क्वेश्चन हमने बताए भी हैं पेपर सोल्यूशन वाले वीडियो में जो गलत आए थे। इवन अगर हम बात करें तो जित चारों पेपर्स में कई ऐसे क्वेश्चंस मिले जो गलत थे।
जी
उस टाइम पे जब हमने एक्सप्लेन किया है पेपर सोल्यूशन में क्वेश्चंस को तो बताया भी है कि यहाँ पे क्या करेक्शन था। बाय मिस्टेक ऐसा हो गया है, ऐड हो जाता है आमतौर पे, तो उसको इग्नोर कर सकते हैं।
जी सर।
हाँ, उससे ये होगा कि कुछ लोगों का मार्क्स का कहीं ना कहीं नुकसान हुआ होगा अगर nielit ने इस पर ध्यान नहीं दिया तो।
जी सर।
ठीक है, तो बस इस क्लास को यहीं पे ओवर करते हैं। आप में से जिन लोगों ने Web Designing का कोर्स ज्वाइन किया तो आज हम chapter number five JavaScript start करेंगे। जावास्क्रिप्ट से रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, तो आप साढ़े नौ बजे उस क्लास को जरूर ज्वाइन कीजिएगा। क्लास अगर कभी भी दो चार पाँच मिनट लेट होती है तो थोड़ा सा पेशेंस रखिए, वेट कीजिएगा।
जावा स्क्रिप्ट चलेगा सर आज? जावा स्क्रिप्ट चलेगा सर आज?
हाँ, आज की जो क्लास है इसमें, क्योंकि प्रीवियस क्लास में हमने सीएसएस डिस्कस कर लिया है, चैप्टर नंबर फोर थ्री एंड फोर था। अभी हम चैप्टर नंबर फाइव पे आएंगे और आज हम जावास्क्रिप्ट से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो बस इस क्लास को thank you for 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 watching.